Good morning students, today I am going to explain lesson 3 keeping clean. कैसे हम अपने आप को साफ रख सकते हैं। You should keep yourself clean. हमें क्या अपने आप को बिल्कुल साफ रखना चाहिए। हमें क्या क्या करना चाहिए, जैसे brush your teeth twice a day, हमें दिन में दो बार अपने दांतों पे ब्रश करना चाहिए। वियर क्लीन क्लोथ्स, हमें साफ़ कपड़े पहनने चाहिए। कीप योर नेल्स शॉर्ट, हमें अपने नाखूनों को हमेशा छोटा रखना चाहिए। टेक अ बाथ डेली, हमेशा रोज़ नहाना चाहिए। कॉम योर हेयर, अपने बालों पे कंघी करनी चाहिए। Wash your hands before and after meals, खाना खाने से पहले और बाद में भी अपने हाथ धोने चाहिए। कीप योर सराउंडिंग्स क्लीन, अपने आसपास की जगह जो है उन्हें साफ रखनी चाहिए। Our cleanliness habits protect us from diseases. जो क्लीनलीनेस सफाई जो है, ये सफाई करने की जो आदतें हैं वो हमें बीमारियों से बचाती है। अब हम एक्टिविटी करेंगे। Let's do answer in yes और नो। आपने हाँ और ना में जवाब देना है। Do you take a bath daily? क्या आप रोज़ नहाते हो? येस और नो? येस, हम रोज़ नहाते हैं। Do you brush your teeth before going to bed? आप सोने से पहले जब आप बेड पे जाते हो क्या आप अपने दांतों पे ब्रश करते हो? हाँ या ना? कर यस करते हैं, तो आप इसके आगे टिक लगाएंगे। Do you always wear clean clothes? आप हमेशा साफ कपड़े पहनते हैं? यस, हम हमेशा साफ कपड़े पहनते हैं। Do you wash your hands after using toilet? क्या आप टॉयलेट जाने के बाद अपने हाथों को धोते हो? हाँ, धोते हैं, तो उसके आगे आप टिक लगा देंगे। We look good when we are clean. हम बहुत अच्छे दिखते हैं जब हम साफ सुथरे होते हैं। People like those children who are clean. लोगों को भी वो बच्चे बहुत पसंद आते हैं जो साफ सुथरे होते हैं। Our cleanliness habits help us to be healthy. और हमारी जो क्लीनलीनेस हैबिट्स हैं, अपने आप को साफ सुथरा रखने की जो हैबिट्स हैं, आदतें हैं, वो हमें हेल्दी बनाने में भी मदद करती हैं। Tick the good habit and cross the bad habit. जो अच्छी आदतों के आगे आप टिक लगाएंगे और बैड हैबिट्स के आगे आप क्रॉस लगाएंगे। Rahul has a bath every morning. Rahul जो है रोज़ सुबह नहाता है। अच्छी आदत है या बुरी आदत है? अच्छी आदत है, तो आप इसके आगे टिक लगा देंगे। Sid does not wash his hands before eating. Sid जो है खाना खाने से पहले हाथ नहीं धोता। गुड हैबिट है और बैड हैबिट है? बैड हैबिट है। हमेशा खाना खाने से पहले भी और बाद में भी हमें अपने हाथ धोने चाहिए, तो आप इसके आगे क्रॉस लगा देंगे। Arun does not comb his hair. Arun जो है अपने बालों में कंघी नहीं करता। अच्छी आदत है, बुरी आदत है? बुरी आदत है। हमें हमेशा अपने बालों में कंघी करनी चाहिए, तो आप इसके आगे भी क्रॉस लगा देंगे। Aditi wears a clean uniform. Aditi हमेशा साफ सुथरे यूनिफॉर्म पहनती है। अच्छी आदत है, बुरी? अच्छी आदत है, तो आप इसके आगे टिक लगा देंगे।
Tick the correct word in each sentence. आपने हर एक करेक्ट वर्ड के आगे जितने जो सेंटेंस दिया हुआ है आप देखेंगे उसके आगे दो वर्ड्स दिए हुए हैं रेड कलर से, तो जो सही वर्ड है, करेक्ट वर्ड है, उसके ऊपर आपने टिक लगाना है। We should take a bath, हमेशा नहाना चाहिए, हर रोज़ या सिर्फ संडे को? एवरी डे, हमें हर रोज़ नहाना चाहिए, तो आप एवरी डे के ऊपर टिक लगा देंगे। We should keep our nails short और लॉन्ग, हमें अपने नाखूनों को ब-, छोटा रखना चाहिए या बड़ा रखने चाहिए? छोटे रखने चाहिए, तो आप शॉर्ट के आगे टिक लगा देंगे। We should wash my hands और फीट बिफोर एंड आफ्टर मील, खाना खाने से पहले और बाद में हमें अपने हाथ पहले धोने चाहिए या अपने पैरों को धोना चाहिए? हाथों को धोना चाहिए, तो आप हाथ के ऊपर टिक लगा देंगे। Circle the things you need, अब यहाँ पर आपको जो जो चीज़ों की ज़रूरत है उस काम करने के लिए उस पर आपने सर्कल लगाना है। जैसे टू ब्रश द टीथ, अपने दांतों पे ब्रश करने के लिए हमें क्या क्या चाहिए? पहले पिक्चर क्या है? पेन, पेन चाहिए होता है? नहीं। ब्रश, हाँ ब्रश तो हमें चाहिए अपने दांतों पे करने के लिए, तो हम ब्रश के ऊपर सर्कल लगा देंगे। उसके बाद है टूथपेस्ट, टूथपेस्ट भी हमें चाहिए ब्रश करने के लिए, तो आप टूथपेस्ट पे भी सर्कल लगा देंगे। नेक्स्ट है to keep the hair clean, अपने बालों को साफ रखने के लिए हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए? ब्रश चाहिए? नहीं, ब्रश तो हमें दांतों के लिए चाहिए होता है। शैम्पू, हाँ शैम्पू तो हमें चाहिए अपने बालों को साफ रखने के लिए, तो आप शैम्पू पे सर्कल लगा देंगे। उसके बाद है कॉम्ब, हमें कॉम्ब भी चाहिए अपने बालों के लिए, तो आप कॉम्ब पे भी सर्कल लगा देंगे। To keep the body clean, अपनी बॉडी को साफ रखने के लिए हमें क्या क्या चाहिए? सोप भी चाहिए। और ये क्या है? ये एक तरह का स्कार्फ है जो इससे क्या होता है, हम अपने को साफ रख सकते हैं, तो इस पे भी सर्कल लगा देंगे। कॉम्ब, कॉम्ब तो हमें नहीं चाहिए अपनी बॉडी के लिए, तो हम कॉम्ब पे सर्कल नहीं लगाएंगे। Colour the name, colour and name these pictures, आपने इन पिक्चर्स पे कलर भी करने हैं और इनके नाम भी लिखने हैं। पहले पिक्चर किसकी है? सोप की, तो आप यहाँ लिखेंगे S O A P soap. अब यहाँ पे क्या बनी हुई है? टूथपेस्ट। क्या बना हुआ है? Toothpaste. T double O T H P A S T E toothpaste. Next picture किसकी है? Comb, C O M B comb. Next picture किसकी है? Toothbrush, T double O T H B R U S H toothbrush. Hope you all must clear the topic we discussed today. Very soon I will be back with new chapter. Till then, study hard, be safe, stay at home. Regard Shri Krishna Vidya Mandir. Thank you.